गुड आफ्टरनून, मैं vimal kumavat Shri Sankalp की ऑनलाइन technical theory क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, ये जो क्लास है electronics मैकेनिक के विद्यार्थियों के लिए है और इस क्लास में आज हम बात करेंगे सीआरओ कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। तो सबसे पहले टॉपिक शुरू करने से पहले आपको सीआरओ क्या होता है इसकी बेसिक जानकारी होनी चाहिए कि सीआरओ क्या है, सीआरओ का उपयोग क्यों किया जाता है, इसके बारे में पता होना चाहिए। तो सबसे पहले सीआरओ, जैसा कि आपको डायग्राम में नजर आ रहा है, ये डायग्राम जो सीआरओ का नजर आ रहा है, तो डायग्राम में एक चीज आपको और नजर आ रही होगी, यहाँ पर एक वेवफॉर्म से नजर आ रही है। वेवफॉर्म से नजर आ रही है नहीं आ रही है? यहाँ पर आपको नजर आ रहा है, जैसे ये मैंने जो थंबनेल लिया है इसमें सीआरओ का डायग्राम है, यानी कि तरंग सी नजर आ रही है। तो सीआरओ मुख्य तौर पे है क्या? सीआरओ है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, यानी कि जो कि या जिसकी सहायता से तरंगों को प्रदर्शित किया जाता है। सीआरओ क्या है? सीआरओ एक ऐसी electronics युक्ति है जिसकी सहायता से साइन वेव या ओसिलेशन को एक पर्दे पर प्रदर्शित किया जाता है। जैसा कि आपको यहाँ पर डायग्राम में नजर आ रहा है, इस प्रकार से ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये सीआरओ है। और यहाँ पर हम देखो दोस्त बना हुआ है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, आपको नाम दिख रहा है ना, पहले हम इसका मीनिंग देख लें। Cathode ray oscilloscope, cathode ray मतलब जो रे है, किरणें हैं, वो कहाँ से उत्सर्जित होगी? कैथोड से उत्सर्जित होगी। कहाँ से उत्सर्जित होगी? कैथोड से किरणें उत्सर्जित होगी। रे मतलब किरणें, और ऑसिलोस्कोप जिसको हिंदी में बोलते हैं दोलनदर्शी, ऑसिलोस्कोप को हिंदी में बोलते हैं दोलनदर्शी। तो जो दोलनदर्शी है, ऑसिलोस्कोप है, उसका मतलब होता है ऐसा युक्ति। तो दोलनदर्शी है, दोलनदर्शी, दोलनदर्शी का मतलब है कि ऐसी युक्ति जिसकी सहायता से दोलन को दिखाया जाता है। ऐसी युक्ति जिसकी सहायता से दोलन को दिखाया जाता है वो क्या कहलाती है? दोलनदर्शी कहलाती है। सीआरओ कैथोड रे ऑसिलोस्कोप एक प्रकार की दोलनदर्शी है जिसकी सहायता से दोलन को दिखाया जाएगा। कैथोड रे यानी कि जो किरणें हैं वो कहाँ से उत्सर्जित होगी? कैथोड से किरणें क्या होगी? उत्सर्जित होगी। तो यहाँ पर आपको कुछ चीजें आपको विशेष ध्यान रखनी है। सबसे पहले ओसिलेशन क्या होता है बच्चों, आपको ये भी पता होना चाहिए कि ओसिलेशन क्या होता है। देखो ओसिलेशन का मतलब होता है माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन, ये है ओसिलेशन। ओसिलेशन का मतलब क्या है? माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन, यानी कि जैसे कि मान लीजिए कि ये आपकी माध्य स्थिति है और इसके इर्द गिर्द ऊपर नीचे जो कंपन होते हैं वही क्या है? ओसिलेशन है। ठीक है, तो ये है ओसिलेशन, और इन ओसिलेशन को जो प्रदर्शित करता है, इन ओसिलेशन को जो प्रदर्शित करता है उसी को कहते हैं दोलनदर्शी सीआरओ, उसी को कहते हैं दोलनदर्शी सीआरओ। तो सीआरओ क्या है? सीआरओ है दोलन को, जैसे ये आपको दोलन नजर आ रहे हैं, ऑसिलेशन नजर आ रहे हैं, दो डायग्राम मैंने बनाए हैं, इन दोलन को पर्दे पर प्रदर्शित करने वाली युक्ति क्या है? सीआरओ है, दोलनदर्शी है। और इन दोलन को उत्पन्न करने वाली, देख ध्यान रखना, तो तीन युक्तियां हैं, सबसे प-, तीन चीजें हैं। पहले तो ऑसिलेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं दोलन, दूसरा है दोलनदर्शी, जो कि अभी अभी हमने देखा ये दोलनदर्शी, एक ओसिलेटर जिसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, एक है ओसिलेटर जिसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। ओसिलेटर क्या होता है? ये जो दोलन है, इन दोलन को उत्पन्न करने वाली युक्ति क्या होती है? ओसिलेटर होती है। इन दोलन को उत्पन्न करने वाली युक्ति क्या है? ओसिलेटर है। दोलन को दिखाने वाली युक्ति, देखो दोलन को उत्पन्न करने वाली युक्ति ओसिलेटर, इन दोलन को दिखाने वाली जो युक्ति है वो क्या है? ऑसिलोस्कोप है। तो एक बार वापस समझ लीजिए, ओसिलेशन जिसको हिंदी में कहते हैं दोलन, दोलन क्या है? माध्य स्थिति के इर्द गिर्द, आपको जैसा कि डायग्राम में दिख रहा है, ये माध्य स्थिति के इर्द गिर्द जो कंपन होंगे उन्हीं को क्या कहेंगे हम? ऑसिलेशंस कहेंगे। तो माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन ऑसिलेशन, और इन ऑसिलेशन को उत्पन्न करने वाले को क्या कहेंगे? ऑसिलेटर कहेंगे। और इन ऑसिलेशन को दिखाने वाली युक्ति को क्या कहेंगे? ऑसिलेटर, ऑसिलोस्कोप, यानी कि दोलनदर्शी कहेंगे। तीन प्रकार की युक्ति होगी, तीन प्रकार की चीजें हो गई। ऑसिलेशन मतलब माध्य स्थिति के इर्द गिर्द कंपन, दूसरा हमारे पास ऑसिलेशन आपको नजर आ रहा है, दूसरा हमारे पास ऑसिलेशन उत्पन्न करने वाली युक्ति ऑसिलेटर, और तीसरा ऑसिलेशन को दिखाने वाली युक्ति, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, दिखाने वाली युक्ति वह क्या होगी? ऑसिलोस्कोप, दोलनदर्शी होगी। अब ये जो ऑसिलोस्कोप होता है, जो दोलनदर्शी होता है, उस दोलनदर्शी के लिए सबसे पहले ये जो दोलनदर्शी है ये बना हुआ किन किन से होता है, आपको ये पता होना चाहिए। ये जो ऑसिलोस्कोप है, जो दोलनदर्शी है, वो किन किन चीजों से बना हुआ है, इसमें क्या क्या चीजें होती है दोलनदर्शी में। तो बना हुआ की बात करें तो सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला जो भाग आपको नजर आ रहा है ये डायग्राम में, ये सबसे बड़ी एक ट्यूब सी नजर आ रही है जिसे कहते हैं C R T, cathode ray tube. क्या कहते हैं? C R T, cathode ray tube कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट भाग जो कि इसका हृदय है, सीआरओ का जो हृदय है वो किसे कहते हैं? C R T, cathode ray. इसका जो नाम है, नाम लिख देता हूं, इसका नाम है C R T, cathode ray tube, C R T, cathode ray tube, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। उसके बाद जो दूसरे पार्ट की हम बात करें तो दूसरा पार्ट है इसका वर्टिकल एम्पलीफायर और हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर। ध्यान रखना, जो वर्टिकल एम्पलीफायर आपको डायग्राम में नजर आ रहा है, ये जो वर्टिकल एम्पलीफायर है डिले लाइन की सहायता से वर्टिकल प्लेट से जुड़ा हुआ है, डिफ्लेक्शन प्लेट से जुड़ा हुआ है। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर डिले लाइन की सहायता से हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट से जुड़ा हुआ है। तो दूसरे इंपॉर्टेंट भाग में आता है वर्टिकल एम्पलीफायर और हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर। ये सीआरओ का सामान्य ब्लॉक डायग्राम है, ठीक है। तो वर्टिकल एम्पलीफायर होगा वो किससे जुड़ा हुआ होगा, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट, आपको नाम नजर आ रहा है, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट से जुड़ा हुआ होगा। हॉरिजॉन्टल एम्पलीफायर किससे जुड़ा हुआ होगा, हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट से जुड़ा हुआ होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर आपके पास ट्रिगर सर्किट होते हैं, टाइम बेस्ड जनरेटर होते हैं, डिले लाइंस होती है, ये इसके क्या होते हैं, अन्य भाग होते हैं, ठीक है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट भाग है वो भाग क्या है, C R T, cathode ray tube. और आज की क्लास में हम लोग स्पेशली सीआरटी के बारे में देखेंगे। तो सीआरटी क्या है, देखिए हम चलते हैं नेक्स्ट पेज सीआरटी पे। सीआरटी आपको डायग्राम में नजर आ रही है, कैथोड रे ट्यूब। आज हमें इसके बारे में डिटेल से देखेंगे, कल मैं इसके बारे में लिखाऊंगा, तो बच्चों लिखने की जल्दी मत करना, आज केवल इसके बारे में देख रहे हैं, कल इसके बारे में लिखेंगे हम लोग, है ना। देखिए, तो सबसे पहले आपको सबसे पहले यहां से लेकर यहां तक का भाग, यहां से लेकर यहां तक का भाग, ये क्या दिख रहा है, इलेक्ट्रॉन गन दिख रहा है। क्या दिख रहा है, इलेक्ट्रॉन गन नाम से दिख रहा है। और इस इलेक्ट्रॉन गन में सबसे पहले ही जो आपको नजर आ रहा है ये है कैथोड। क्या नजर आ रहा है, कैथोड। ये वाला भाग है कैथोड। तो कैथोड होता क्या है, कैथोड आपके पास नेगेटिव पोटेंशियल से जोड़ा जाता है और ये इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करता है। देखो, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करने वाला भाग कैथोड, इलेक्ट्रॉन को इकट्ठा करने वाला भाग क्या होता है, एनोड। तो आपको पहले कैथोड और एनोड के बारे में पता होना चाहिए कि कैथोड क्या होगा, कैथोड क्या करेगा, उत्सर्जन करेगा। क्या करेगा कैथोड, उत्सर्जन करेगा। और किसका उत्सर्जन करेगा, ये इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करने वाला भाग क्या होगा, कैथोड होगा, ठीक है। और एनोड क्या करेगा, अगर मैं बात करूं कि एनोड का कार्य क्या होता है, तो एनोड का कार्य होता है इकट्ठा करने का। इकट्ठा करने का काम कौन करता है, एनोड। उत्सर्जित करने का काम कैथोड करता है, इकट्ठा करने का काम कौन करता है, एनोड करता है। और कैथोड जो यहां पर काम में लिया गया है यह तृप्त कैथोड है। कौन सा कैथोड है, तृप्त कैथोड। तृप्त का मतलब गर्म हुआ हुआ कैथोड। और गर्म करने के लिए यहां पर एक फिलामेंट नजर आ रहा होगा आपको। क्या होता है, यहां पर एक फिलामेंट, यानी कि यहाँ देखो हीटर दिख रहा होगा आपको, हीटर नजर आ रहा है, फिलामेंट। ये क्या फिलामेंट या हीटर क्या करता है कि यहाँ से कैथोड को क्या करता है, गर्म करता है। कैथोड को क्या करता है, गर्म। और गर्म करने से कैथोड क्या करता है, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करता है। तो सबसे पहला जो भाग है हमारा, पहला भाग है इलेक्ट्रॉन गन। और इस इलेक्ट्रॉन गन में सबसे पहले क्या होता है, कैथोड होता है। कैथोड का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करने वाला भाग। कैथोड का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करने वाला भाग। और ये कैथोड भी कैसा होता है, तृप्त कैथोड होता है। कैसा कैथोड होता है, तृप्त कैथोड होता है। यानी कि ये क्या करेगा, गर्म होकर इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करेगा। क्या करेगा, गर्म होकर इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करेगा। और गर्म करने के लिए यहां पर हीटर या फिलामेंट, या आप चाहो तो इसको हीटर बोल दो, या ये फिलामेंट के रूप में होता है। तो ये फिलामेंट होता है, टंगस्टन का बना हुआ होता है। ये गर्म होकर कैथोड को गर्म करेगा। ये जो फिलामेंट है ये गर्म होकर कैथोड को क्या करेगा, इस कैथोड को गर्म करेगा। कैथोड को गर्म करने से यहां से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा। कैथोड को गर्म करने से कहां क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होना होगा। बच्चों ये आपको डायग्राम नजर आ रहा है ना। और ये इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन के बाद आपको ये दो प्लेटें नजर आ रही होगी, एक तो ये पहली प्लेट और एक ये दूसरी प्लेट नजर आ रही है। इनको बोलते हैं कंट्रोल ग्रिड। ये जो प्लेटें हैं इनका नाम होता है कंट्रोल ग्रिड। कंट्रोल ग्रिड का मतलब है ये जाने वाले, देखो यहां से इससे जाने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या का क्या करेगी, नियंत्रण करेगी। यहां से इलेक्ट्रॉन निकले, कहां पहुंचे, कंट्रोल ग्रिड में पहुंचे। कंट्रोल ग्रिड क्या करेगी, जाने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या का नियंत्रण करेगी। देखो इलेक्ट्रॉन गन में पहला भाग कैथोड इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करेगा, दूसरा भाग कंट्रोल ग्रिड। ये कंट्रोल ग्रिड क्या करेगी, जाने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या को नियंत्रित करेगी। ये जो कंट्रोल ग्रिड आपको नजर आ रही है, ये कंट्रोल ग्रिड क्या करेगी, जाने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या को नियंत्रित करेगी। अब कंट्रोल ग्रिड से इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद जाता है प्री एसेलरेटिंग एनोड। आपको तीसरा भाग जो नजर आ रहा है ये वाला भाग, इसको बोलते हैं प्री एसेलरेटिंग एनोड। देखो दो प्रकार के एनोड होते हैं, एक तो प्री एसेलरेटिंग और एक होता है एसेलरेटिंग। एक तो होता है प्री एसेलरेटिंग, एक होता है एसेलरेटिंग। मतलब यानी कि ये जो इलेक्ट्रॉन बीम आ रही है इसकी संख्या का नियंत्रण करने का काम कौन कर रही है, कंट्रोल ग्रिड। और कंट्रोल ग्रिड के बाद जो इलेक्ट्रॉन है वह प्री एसेलरेटिंग एनोड से निकलते हैं। कहां से निकलते हैं, प्री एसेलरेटिंग एनोड से निकलते हैं। और प्री एसेलरेटिंग एनोड से जो इलेक्ट्रॉन है ये क्या करता है प्री एसेलरेटिंग एनोड, तो मैं इसके बारे में बता दूं, ये प्री एसेलरेटिंग एनोड क्या करता है? त्वरित करता है। क्या करता है? त्वरित करता है। त्वरित करने का मतलब है वेग में क्या करेगा? वृद्धि करेगा। क्या करेगा? वेग में क्या करेगा? वृद्धि करेगा। तो इलेक्ट्रॉन के वेग में वृद्धि करता है। उसके बाद आता है फोकसिंग एनोड। आपको नजर आ रहा है इलेक्ट्रॉन के वेग में करेगा प्री एक्सेलरेटिंग एनोड। उसके बाद में कौन सा एनोड आता है? फोकसिंग एनोड। आपको डायग्राम में नजर आ रहा है फोकसिंग एनोड। ये फोकसिंग एनोड क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन की जो बीम है इसको बारीकी प्रदान करेगा। क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन बीम को बारीकी प्रदान करने का कार्य कौन करता है? फोकसिंग एनोड। बारीकी प्रदान करने का काम कौन करता है? Focusing anode. Focusing anode के बाद आपको नजर आ रहा है, फोकसिंग एनोड के बाद एक्सेलरेटिंग एनोड नजर आ रहा है। एक्सेलरेटिंग एनोड जिस प्रकार से प्री एक्सेलरेटिंग एनोड भी क्या कर रहा था, त्वरित कर रहा था, उसी प्रकार से एक्सेलरेटिंग एनोड भी क्या करेगा? त्वरित करेगा। एक्सेलरेटिंग एनोड भी त्वरित करेगा। तो यहां से यहां तक का जो भाग है, ये भाग किसके अंडर में आता है? इलेक्ट्रॉन गन के अंडर में आता है, जिसके कौन कौन से भाग हो गए? सबसे पहला कैथोड, दूसरा आपके पास कंट्रोल ग्रिड, तीसरा आपके पास एक्सेलरेटिंग, प्री एक्सेलरेटिंग और एक्सेलरेटिंग एनोड जो कि वेग बढ़ाने के लिए काम में आते हैं, फोकसिंग एनोड बारीकी प्रदान करने के लिए काम में आता है। ये तो बात हो गया इलेक्ट्रॉन गन। इलेक्ट्रॉन गन के बाद आप यहाँ आइए, यहाँ पर आपको नजर आ रही है वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट। यहाँ पे क्या नजर आ रही है आपको? वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट नजर आ रही है। वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट है यानी इलेक्ट्रॉन बीम को ऊपर नीचे करेगी। देखो वर्टिकल है तो इलेक्ट्रॉन बीम को क्या करेगी? ऊपर नीचे। अब ऊपर नीचे करेगी इलेक्ट्रॉन बीम को तो दोनों कैसे लगेगी? ऊपर नीचे लगेगी। ऊपर नीचे है तभी तो ऊपर नीचे कर सकती है। यानी कि जो वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट है, याद रखने वाली बात है, ये हमेशा क्षैतिज अवस्था में। देखो वर्टिकल का मतलब होता है ऊर्ध्वाधर। वर्टिकल का मतलब कौन सी प्लेटें हैं ये? ये ऊर्ध्वाधर। हिंदी बता दूं साथ साथ में इनकी। वर्टिकल का मतलब है ये जो प्लेट है ये ऊर्ध्वाधर है। कैसी प्लेट है? ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट। कौन सी प्लेट है? ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट। ऊर्ध्वाधर है लेकिन लगेगी कैसे? क्षैतिज लगेगी, तभी तो ये ऊर्ध्वाधर ऊपर नीचे क्या कर पाएगी? विक्षेपित कर पाएगी। यानी जो ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट है ये क्षैतिज अवस्था में स्थापित की जाती है। कौन सी अवस्था में स्थापित करते हैं? क्षैतिज अवस्था में स्थापित करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन बीम को ऊपर नीचे करने का कार्य करती है। उसके बाद हम बात करते हैं तो अगली जो हमारी प्लेटें आती है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट। कौन सी प्लेट है? हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट क्या करेगी? इलेक्ट्रॉन बीम को दाएं बाएं खिसकाएगी। वर्टिकल ऊर्ध्वाधर विक्षेपण प्लेट क्या करेगी? ऊपर नीचे। हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है बच्चों क्षैतिज।
हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट का मतलब है क्षैतिज विक्षेपक प्लेट। कौन सी प्लेट है? क्षैतिज विक्षेपक प्लेट है। तो जो क्षैतिज विक्षेपक प्लेट है वो इलेक्ट्रॉन बीम को दाएं बाएं खिसकाएगी, ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट ऊपर नीचे खिसकाएगी। तो दाएं बाएं खिसकारी है तो खुद कैसी है? ऊर्ध्वाधर। ध्यान रखना, वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट होती है, खुद क्षैतिज होती है और ऊपर नीचे खिसकाती है। हॉरिजॉन्टल खुद ऊर्ध्वाधर होती है और दाएं बाएं खिसकाने का कार्य करती है। और ये जो पर्दा होता है, ये जो पर्दा होता है, इस पर्दे पर ये इलेक्ट्रॉन बीम क्या होती है? टकराती है। और टकराने से क्या होगा, यहां पर प्रदीप्ति उत्पन्न होती है और जो तरंग, जो इलेक्ट्रॉन बीम इलेक्ट्रॉन गन के द्वारा उत्सर्जित की गई है वो यहां पर प्रदर्शित की जाती है। ध्यान रखना, इस पर्दे के ऊपर यहां पर फ्लोरोसेंट स्क्रीन, मतलब यहां पे प्रतिदीप्ति पदार्थ का कैल्शियम टंगस्टन, मैग्नीशियम टंगस्टन का अलग-अलग रंग के हिसाब से पदार्थ होते हैं, उनका लेपन किया जाता है। और लेपन में क्या होगा, लेपन करने से क्या होगा, जो ये इलेक्ट्रॉन बीम टकराएगी और टकराने से इस पे क्या करेगी, इलेक्ट्रॉन बीम टकराएगी और अपनी ऊर्जा यहां दे देगी, अपनी ऊर्जा यहां दे देगी तो यहां चमक हो जाएगी। ध्यान रखना, यहां इलेक्ट्रॉन बीम टकराकर उसका कुछ भाग द्वितीयक इलेक्ट्रॉन वापस से उत्सर्जित होंगे और वापस से उत्सर्जित होंगे तो ये बीच में डिस्टर्बेंस पैदा करेंगे। इसलिए हम क्या करते हैं, एक्वेडेक कोटिंग करते हैं। ये एक्वेडेक क्या करता है, जो द्वितीयक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं उनको ये अवशोषित कर लेता है। क्या करता है, अवशोषित करने का कार्य करता है। ठीक है, एक बार वापस देख लीजिए, कैथोड इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करेगा, तृप्त कैथोड होगा, इसके साथ में हीटर लगा हुआ होगा या फिलामेंट लगा हुआ होगा। उसके बाद दूसरा हमारे पास इलेक्ट्रॉन बीम के आगे होता है कंट्रोल ग्रिड, ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या को नियंत्रित करेगा। उसके बाद होता है एक्सेलरेटिंग एनोड, इलेक्ट्रॉन के वेग में क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे। और उसके बाद होता है फोकसिंग एनोड, जो फोकसिंग एनोड होगा वह इलेक्ट्रॉन बीम को क्या करेगा, बारीकी प्रदान करने का कार्य करेगा फोकसिंग एनोड। इसके बाद हमारे पास जो वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट होगी, जिसको कहते हैं ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट, ये ऊर्ध्वाधर विक्षेपक प्लेट क्या करेगी, क्षैतिज अवस्था में स्थापित होगी, इलेक्ट्रॉन बीम को ऊपर नीचे खिसकाने का कार्य करेगी। और दूसरी होती है हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट, ये क्या होती है, ऊर्ध्व इलेक्ट्रॉन बीम को दाएं बाएं खिसकाने का, क्षैतिज प्लेटें होती है, इलेक्ट्रॉन बीम को दाएं बाएं खिसकाती है, खुद स्थापित कैसे होती है, ऊर्ध्वाधर स्थापित होती है। यहाँ पे फ्लोरोसेंट स्क्रीन पर प्रतिदीप्ति पदार्थ का लेपन होता है, जिसके लिए मैग्नीशियम टंगस्टन और कैल्शियम टंगस्टन का स्पेशली उपयोग करते हैं। एक्वेडेक कोटिंग क्या करती है, जो द्वितीयक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं उनको क्या कर लेती है, अवशोषित कर लेती है। आज की क्लास के लिए इतना ही बच्चों, कल मैं चीजें आपको नोट करवा दूंगा, उसके बाद हम आगे चलेंगे और आगे रहेगा हमारे जो सीआरओ पैनल है उस पे कौन-कौन से बटन होते हैं, कौन-कौन सी नॉब्स होते हैं, उनके बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।